Hi friends, good afternoon, welcome to ixamBee. जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा है, हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे कि बैंक ने 10 ट्रिलियन को राइट ऑफ कर दिया है। तो एक सवाल आता है, इतना बड़ा अमाउंट को राइट ऑफ करने के बाद बैंक सर्वाइव कैसे कर रहा है? So 10 trillion is equal to 10 lakh crore. So can you imagine the amount that the bank have written off? So friends, ये एक बहुत छोटा सा लेक्चर रहेगा, so download the PDF because इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बातें क्वेश्चंस के थ्रू मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। सो, मैं तो एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन जो लिखा हुआ है वो तो आप पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ सकते हो कभी भी। सो, शुरू करते हैं सबसे पहले न्यूज से, but before that let me remind you of the Christmas offer that is you know we are offering. So आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, what you have to do is you have to play that quiz. Quiz को प्ले करोगे ना तो there would be a secret gift at your home which will be delivered by ixamBee. So friends, उसको डाउनलोड करना, मतलब उसको लिंक को चेक करना एकदम ही ना भूलो। सो, बढ़ते हैं आगे, सबसे पहले अब न्यूज के तरफ कि न्यूज क्या है। जो फाइनेंस मिनिस्टर है इन्होंने लोकसभा में, क्योंकि पार्लियामेंट सेशन में है तो लोकसभा में इन्होंने बोला कि bank write off NPA over 10 trillion in the last financial year, last 5 financial year. So ये है न्यूज। तो अब फाइनेंस मिनिस्टर के एग्जैक्ट वर्ड्स क्या है वो भी हम समझ लेते हैं। तो फाइनेंस मिनिस्टर का जो एग्जैक्ट वर्ड है वो ये है, As per input received from RBI, Scheduled Commercial Bank wrote off an amount of rupees ten lakh nine thousand five hundred eleven crore during the last 5 financial year. So can you imagine the amount that bank have written off? This is very very big amount. एक सवाल ये आता है कि बैंक सर्वाइव कैसे करता है, तो ऑब्वियस सी बात है वो भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन इतना राइट ऑफ हुआ है तो कौन इतना राइट ऑफ किया है, which are those bank, कौन लिस्ट को टॉप किया है, let us see that. So if you go by the report from RBI, State Bank of India ने सबसे ज्यादा, है ना, उन्नीस हजार six hundred sixty six crore, you know, they have written off in the last 5 financial year. Same bank, मतलब उसके बाद यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, वो भी somewhere around close to SBI, 19,000 crore के आसपास। Then हम आते हैं पंजाब नेशनल बैंक, वो 18,000 करोड़, 18,000 से ऊपर। Bank of Baroda is near 18,000, you know, 17,967. Then comes Bank of India, 10,000 crore, साढ़े दस हजार करोड़ के आसपास। उसके बाद ICICI 10,000 crore, HDFC, Axis, Indian Bank, Canara Bank. तो आप देखो लिस्ट पे अगर आप अच्छे से देखोगे, so HDFC and ICICI, you know, देखो डीएसबी, अगर मैं डीएसआईबी की बात करूं, सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंस बैंक की, तो SBI भी है, but look at the amount of loan that SBI has written off and ICICI and HDFC, ठीक है, it's half of it. So ये एक इंपॉर्टेंट चीज समझने का है कि बैंक एक बहुत बड़ा अमाउंट राइट ऑफ कर रही है। तो अब सवाल ये भी आता है कि राइट ऑफ का मतलब क्या है, है ना। लेकिन उससे पहले समझे कि why do bank write off, ये बैंक राइट ऑफ करती क्यों है। तो देखो मैंने यहां पे लिख के रखा है, तो वो तो आप डाउनलोड करके पढ़ोगे, लेकिन मैं आपको समझाता हूं। देखो एक सिंपल सी बात, आप एक एग्जांपल समझो। मान के चलो ये आपका घर है, ठीक है। आपके घर पे अभी आपको कोई कॉल करके बताता है कि आपके कुछ फ्रेंड्स एंड फैमिली सर्कल से कोई आ रहा है एंड आपके घर के सामने कुछ कचरा गिरा हुआ है। तो what you can do is, आप इस कचरे को कहीं साइड में रख दोगे, मतलब विजन से आपने हटा दिया है ना, घर के पीछे कहीं पे आप रख दिए। अब जब लोग आए उनको क्या लगेगा, हाँ बढ़िया घर तो बढ़िया साफ है, लेकिन ये कचरा एक्चुअली में रखा हुआ है, कभी ना कभी आपको इसको फेंकना ही पड़ेगा। Getting it? So write off भी अकाउंटिंग टर्म्स में यही चीज है। बैलेंस शीट को क्लीन किया जाता है, है ना। राइट ऑफ करने का मतलब ऐसा नहीं कि बैंक इस पैसे को भूल गई है, बैंक को याद है, रिकवरी एजेंट अपना रिकवरी का काम कर रही है। This is only a measure to clean up the balance sheet, ठीक है। Banks write off NPA as a part of their regular exercise to clean up their balance sheet, avail tax benefit and optimize capital in accordance with the RBI guidelines and policy approved by their board. तो इसका मतलब ये है कि बैंक जो ये काम कर रही है इनको अप्रूवल या ये किसी RBI गाइडलाइन को फॉलो करते हुए ही कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट एक सवाल आता है, will this ever come back? Obviously बात है, जैसे कि अगर मैं फिर से इस एग्जांपल में वापस जाऊं, आपको तो कभी ना कभी इस कचरे को साफ करना ही है। तो वैसे ही बैंक के जो रिकवरी एजेंट्स हैं वो तो रिकवरी हमेशा चालू रखते हैं, एंड ये आज नहीं तो कल रिकवर होगा, या जो अमाउंट रिकवर नहीं होगा उसके लिए बहुत सारा प्रोसेस है। जो कॉर्पोरेट लोन आता है, डेट रिकवरी ट्राइब्यूनल है, एनसीएलटी है, उसके बाद है आईबीसी, ठीक है। तो बहुत सारा प्रोसेस वो सब्सिक्वेंट ईयर्स में फॉलो होके ये पैसा कुछ तो आ जाता है, ठीक है। लेकिन एक चीज यहां ये भी समझना है कि क्या कुछ पैसा वापस आया, what is recovered till now. हमने तो देख लिया ना लास्ट फाइव फाइनेंशियल ईयर में क्या हुआ, लेकिन क्या कुछ पैसा रिटर्न आया? So friends, yes, scheduled commercial bank have recovered an aggregate amount of six lakh fifty-nine thousand five hundred ninety-six crore, including recovery of rupees one lakh thirty-two thousand zero thirty-six crore from written off account. तो रिटर्न ऑफ अकाउंट से भी कुछ एक लाख करोड़ रुपए के आसपास रिटर्न आया है during the last financial year, right. तो बैंक ये कभी भूलती नहीं है, वो रिकवरी का प्रोसेस हमेशा चालू रहता है, right. With this, you know, we are done. Always remember, ixmb helps you unfold your potential with such short and crisp videos. So friends, thank you and all the best. So let's meet in some other lecture. Till then, always remember, ixmb helps you prepare 50% faster.